Welcome to Edneet. Hello friends, आज हम बनाने जा रहे हैं bread और बेसन से बहुत ही इजी नाश्ता। एक बॉल में मैंने एक कप बेसन ले लिया है। इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक, मैंने यहाँ पर आधा चम्मच डाला है। स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर मैंने यहाँ पर एक तिहाई चम्मच डाली है। आप लाल मिर्च पाउडर की जगह chilli flakes भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा garam masala, धनिया पाउडर व अमचूर भी डाल सकते हैं। अब इसमें पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गुठलियाँ नहीं बनने देनी है। इसके लिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मिक्स करते जाएँगे। एक साथ सारा पानी डालने से गुठलियाँ बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। हमें यहाँ पर थिक बैटर नहीं बनाना है, हमें पतला घोल बनाना है। हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। इसके लिए मैंने एक कप बेसन में एक कप ही पानी डाला है। मैं पहले हल्दी डालना भूल गई थी, अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल लेते हैं। इससे कलर तो अच्छा आएगा ही, इसके अलावा ये हमारी हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। अब हम एक नॉनस्टिक तवा लेकर उसे गर्म होने रख देंगे। तवे को हम butter से ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास butter ना हो तो आप घी से ग्रीस कर लें। bread स्लाइस को बैटर में डिप कर लेंगे और फिर गरम तवे पर रख देंगे। अब दूसरे bread स्लाइस को भी बैटर में डिप करके इस तरह से साथ में जोड़कर रख लेंगे। bread स्लाइसेस को आपस में जोड़ने के लिए इस तरह से थोड़ा सा बैटर बीच में डाल लेंगे। हम इसे मीडियम फ्लेम पर लगभग दो मिनट पकाएँगे, उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। अब हमें bread की दूसरी साइड को भी अच्छे से सेक लेना है। थोड़ा सा butter हम इस तरह से इसमें डाल लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट हमने दूसरी साइड को भी सेक लिया है। अब एक बार फिर से इसे पलट लेते हैं। अब मैं डाल लूँगी इस पर पिज़्ज़ा वाला चीज़, यानी कि मोज़रेला चीज़ या फिर processed cheese. अब आपको ये चीज़ का अमाउंट जितना रखना है उतना इसमें डालिए। अब हम इन दोनों bread स्लाइसेस को अलग कर लेते हैं और अब हम इस तरह से इसको इसके ऊपर फोल्ड कर लेंगे। थोड़ी देर हम इसे सेक लेते हैं जिससे कि हमारा चीज़ मेल्ट हो जाए।
इसे काटकर चटनी या सॉस के साथ सर्व करें। दूसरा sandwich बनाने से पहले तवे को साफ़ कर लेंगे। इस sandwich को बनाने के लिए आप अपने मनचाही सब्जियाँ भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं onion चीज़ sandwich बनाऊंगी। इसको बनाने का प्रोसेस सेम ही रहेगा। bread की दोनों साइड्स को अच्छे से सेक लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर करें। अब इस पर कद्दूकस करके चीज़ डाल लेंगे। बारीक कटा हुआ प्याज डाल लें। आप चाहें तो इसमें टमाटर, खीरा कुछ भी डाल सकते हैं। दोनों bread को सेपरेट करेंगे और फिर इस तरह से फोल्ड करके थोड़ा सा दबाकर सेक लेंगे। रेडी है हमारा चीज़ onion sandwich. आप इस टेस्टी sandwich को बनाएं, खाएं और कमेंट करें कि ये आपको कैसा लगा। Thanks for watching.